हेलो एरोवन कैसे आप सभी आई होफ सभी अच्छी होंगे स्वाश्ट होंगे और मस्त होंगे स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में आज की वीडियो में हम सीखने जा रहे हैं कोई भी चीज हमें चाहिए या हम अपनी लाइफ में कुछ करना चाहते हैं ऐसे संटेंसे का लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट जैसे यह वांट है वांट मतलब होता चाहिए और वांटिड होता चाहिए था वांट चाहिए कोई भी चीज आपको अपनी लाइफ में चाहिए उसके लिए आप वांट का यूज करे वांट का यूज नहीं होगा क्योंकि जो वांट और वांटिड है यह वर्ब के तरह ही काम करता है एक वर्ब है इसलिए उब्जेट के साथ बनाएंगे जैसे मुझे एक कार चाहिए I want a car मुझे एक पैन चाहिए I want a pen मुझे एक फोन चाहिए I want a mobile ऐसे हम यूज करेंगे व कि अब मैं बोलू जैसे subject plus wanted तो जो wanted आ गया हमारा तो ये past को present करेगे और और ये present को ठीक है present में बोलेंगे हम तो want लगाएंगे और past में बोलेंगे तो wanted लगाएंगे और जो want है ये हमारा wants बन जाएगा कब जब हमारा subject I, we, you दे होगा तो want लगाएंगे he, see, it या कोई भी name होगा कोई भी नाम होगा तो हम wants लगाएंगे ये आप adjust करेंगे subject के according गोट इट, आगे चलते हैं जैसे मैंने एक example लिया कुछ example लिखे हुए है देखेंगे इनको और सीखेंगे I want freedom freedom होता है आजादी मुझे आजादी चाहिए I want confidence यानि कि मुझे confidence चाहिए I want success success होता है सफलता मुझे सफलता चाहिए क्योंकि ये सारे हमारे object है verb नहीं है आगे verb के बारे में भी सिखाऊंगी में आपको पैलिन को देख लेते है I want peace of life यानि कि मुझे अपने life में श्यानती चाहिए I want answer मुझे answer चाहिए कोई बात पूछी तो कहते हैं कि यार मुझे इस चीज का answer चाहिए तो कैसे बोलेंगे I want answer I want some money मुझे कुछ पैसे चाहिए I want some rice मुझे कुछ चावल चाहिए I want a new job मुझे एक नई नोकरी चाहिए कुछ भी अपकी life में चाहिए आपको और वो चीज है वो हमारे वर्ब नहीं है यानि वर्ब क्या होती है जिसके पीसे आना खाना पीना जाना आता है वो हमारी वर्ब होती है जिसमें वर्ब ना हो वो संटेंस हमारे वांट से बनेंगे ठीक है आई है तो वांट अगर आजाए यहां ही तो आजाएगा वांट I want freedom ओके I want freedom और यहां हो जाएगा He wants freedom He wants a pen ठीक है समझाया कैसे आपको बनाने है ऐसे ही जब हम बात करते हैं नेगेटिव संटेंस की प्रेजंट की बात करेंगे तो क्या लिखेंगे हम subject plus do does plus want plus object ठीक है यानि कि मुझे आजादे नहीं चाहिए I don't want freedom मुझे success नहीं चाहिए I don't want success मुझे pen नहीं चाहिए I don't want a pen मुझे car नहीं चाहिए I don't want a car समझाया कैसे यूज करना है अब हम इंटेरोगेटिव की बात करेंगे तो do orders आगे आजाएगा क्या तुम्हें freedom चाहिए do you want a freedom क्या तुम्हें pen चाहिए do you want a pen क्या तुम्हें कार चाहिए do you want a car ऐसे हम बोलेंगे तुम्हें freedom क्यो चाहिए why do you want a freedom तुम्हें कार क्यो चाहिए why do you want a car ठीक है समझाया ऐसे आप बारे बारे से प्रेक्टिस कीजेगा ये तो हमने प्रेजेंट में सीखा want का यूज अगर हम negative की बात करते है interrogative की बात करते है तो हमें ऐसे ही बोलना है पहले चाहिए फिर नहीं चाहिए क्या तुम्हें चाहिए तुम्हें क्यों चाहिए तुम्हें क्यों नहीं चाहिए जो 6 structure में आपको सिखा रखे उनके उस पे बिहाब पे ही आपको प्रेक्टिस करनी है अब बात आती है wanted को यूज करेंगे हम past में कोई चीज हमें चाहिए थी मुझे सफलता चाहिए थी I wanted a success मुझे एक कार चाहिए थी I wanted a car मुझे एक नया घर चाहिए था I wanted a new house ठीक है ऐसे हम wanted का यूज करेंगे जब हम negative की बात करेंगे तो subject did आ जाएगा I did not wanted object did को didn't भी लिख सकते हैं मुझे कोई चीज नहीं चाहिए थी मुझे तुम्हारी book नहीं चाहिए थी I didn't wanted your book मुझे तुम्हारा phone नहीं चाहिए था I didn't wanted your mobile या your phone ठीक है समझा है didn't का यूज कैसे करना है मुझे सफलता नहीं चाहिए थी I didn't want to success ठीक है wanted लगाना है जो भी sentence हम बोल रहे हैं उसमें wanted का यूज होना चाहिए और did का आगे आगे आपको arrange करना आता है कि did कैसे लगेगा हमारा interrogative में फिर हमारा interrogative प्लस negative में कैसे लगेगा और डवलोस family के साथ हम कैसे इसको use करेंगे अपने conversation में ठीक है यह आप अच्छे से बना लेंगे अब बात आती है हमारी want to हमने सीखा want और wanted इसमें verb का यूज नहीं होता है केवल noun के साथ यह बनते हैं कोई भी चीज हमें चाहिए उसके अर्थ में हम want और wanted का यूज करेंगे अब हम सीखते हैं want to चाहता है जो भी subject है जो भी subject है वो कुछ भी करना चाहता है अपनी life में तो क्या आजाएगा हमारा subject करता कारे को करने वाला जो कारे को करने वाला है वो कुछ भी चाहता है अपनी life में वो आएगा work की first form मैंने पहले भी बताया जहां भी two आजाए वहाँ वर्व की first form ही आएगी और object जैसे मैं पढ़ना चाहता हूँ मैं पढ़ना चाहता हूँ अब जो want था to नहीं था तो read क्या होता पढ़ना तो उसमें हमने वर्व की form यूज नहीं की थी जो want था वो ही form का काम करे थी केवल हमने object को use किया था इसमें हम पढ़ना चाहता है यानि कि मैं पढ़ना चाहता हूँ मेरी इच्छा है पढ़ने की तो subject I want to read ठीक है समझ में आया जैसे मैं जैसे मैंने बोला मैं अपनी life में कुछ करना चाहता हूँ तो कैसे बोलेंगे I want to do something in my life ठीक है मैं अपनी life में पढ़ना चाहता हूँ मैं अपनी life में इंगलिस सीखना चाहता हूँ मैं अपनी life में भार घूमना चाहता हूँ जो भी आप अपनी life में करना चाहते हैं उनका use want to से होगा ठीक है जैसे मैं दिल्ली जाना चाहता हूँ, I want to go to Delhi, ठीक है, मैं इंगलिस बोलना चाहता हूँ, I want to speak English, मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ, I want to meet you, ठीक है, ऐसे आप want का यूज करेंगे, अगर हम कहें कि नहीं चाहता, तो इसमें क्या आजेगा, वो ही डूडा जाएगा यह आप अच्छे समझ रहे हैं, अगर आप वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो पहले चैनल पर जाके बागी की वीडियो भी जरूर देख लेना, इस वीडियो को देखने के बार, अब आगया, don't, क्या पढ़ना चाहते हैं, तो do आगया जाएगा हमारा, do I want to read, why do I want to read, why do I want to read, ठीक है, समझ आया, कि आपको कैसे want का यूज करना है, आई हो पच्छे से समझ आ गया होगा आपको, अब जो भी आप अपनी लाइप में करना चाहते हैं, उसको want से use कीजिएगा, आज के बाद ऐसे sentences आप हिंदी में नहीं बोलेंगे, इंगलिस में ही बोलने क प्रक्टिस कीजिएगा, आप देखते wanted का यूज, वीडियो अगर आपको अच्छी लगी, अच्छी लग रही है, और आपको सेखने में मज़ा आ रहा है, तो आप लाइक कलीजिएगा वीडियो को, आप wanted चाहता था, यानि कि मैं अपनी लाइप में कुछ करना चाहता था तो I wanted का मतलब होता है, past की बात हो रही है, past की बात, यानि कि आप कुछ करना चाहते थे, इसका structure क्या होगा, subject, wanted to, work की first form और object, ठीक है, समझा है, जैसे मैं इंग्लिस बोलना चाहता था, मैं अंग्रेजी बोलना, सब चाहते हैं बोलना, तो practice कीजिएगा, तभी आएगी, ऐसे नहीं आएगी, वीडियो देखने से कुछ नहीं होने वाला, तो I क्या है, मैं अब चाहता था के लिए क्या रगेगा, wanted to, मैं बहुत आराम से सिखा रही हैं आपको, इसलिए धिरे ध सब कुछ डिपेंड किस पर करता है, प्रेक्टिस पर, I wanted to speak English, ठीक है, मैं तुमसे मिलना चाहता था, I wanted to meet you, मैं तुमसे बात करना चाहता था, I wanted to talk to you, मैं तुमारे घर आना चाहता था, I wanted to come to your place, ठीक है, ऐसे आप सेंटेंसी बारी बारी से बनाएंगे, मैं पानी पीना मैं चाहे लेना चाहता था, I wanted to drink water, मैं चाहे लेना चाहता था, I wanted to take tea, ठीक है, ऐसे संटेंसी बोलेंगे आप, यह होगी हमारा पोजिटिव संटेंस, अब नेगिटिव की बात करते तो क्या एगा, डिड़न्ट, पास्ट में क्या आता है, डिड, डिड नोट, डिड नोट तो वर्ब की फर्स्ट फोर्म लेगता है, want to speak English, ठीक है, अगर हम क्या की बात करेंगे, तो डिड आगे आजाएगा, अगर हम डवल एस फैमिली की बात करेंगे, तो डवल एस फैमिली प्लस हमारी helping verb, प्लस want, उसके बाद हमारा जो भी verb होगी, पढ़ना, लिखना, बैठन उठना वो लगेगी, उसके बाद object लगेगा, यह आज हमने want के सारे uses पढ़े, I hope वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को like करके, चैनल को subscribe जरूर कर लेना, साथ ही bell icon को भी press कर लेना, ताकि आने मारी वीडियो की notification सबसे पह